नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel GURUDEV ASTROLOGY में। तो तुला राशि वालों, हमारी जिंदगी में हम हर तरह के उपाय करते हैं, हर तरह की सावधानी बरतते हैं, हर तरह का दान पुण्य करते हैं कि हमारा भविष्य अच्छा हो जाए, जीवन में सुख सौभाग्य बढ़ जाए, घर परिवार में खुशियां आए, व्यापार नौकरी में हम खूब तरक्की पाएं। लेकिन दोस्तों, जब वक्त के साथ हमारे सपने टूटते हैं तो मन में कई ख्याल आते हैं। क्या हम कोई गलती कर रहे हैं? क्या हमारे ऊपर किसी ने कुछ करवा दिया है? क्या भूत प्रेत का कोई साया है? या फिर हमारे जीवन में फूटी किस्मत के साथ भगवान ने हमें भेजा है? मन में कई सवाल आते हैं, लेकिन दोस्तों, हमारे मन में वह चीज नहीं आती जो इस समस्या की वास्तविक जड़ होती है, क्योंकि हमें जीवन में तमाम तरह के दुख मिलते हैं और उन दुखों के निराकरण के लिए हम तरह तरह के तांत्रिक बाबाओं के पास जाते हैं, इधर उधर चक्कर काटते हैं, हर तरह से समाधान ढूंढने का प्रयास करते हैं, लेकिन समाधान नहीं मिल पाता। क्योंकि दोस्तों, आपके जीवन में जो समस्याएं आ रही हैं, जो मुसीबतें आ रही हैं, वह किसी दूसरे व्यक्ति की वजह से नहीं, बल्कि आपकी ही कुछ गलतियों की वजह से आ रही है। क्योंकि जाने अनजाने में कभी-कभी हम कुछ ऐसी चीज हमारे घर में ले आते हैं जो पूरी तरह से नकारात्मक ऊर्जा से भरी होती है। जब हम उन वस्तुओं को अपने घर में शामिल करते हैं तो हमें इस बात का अंदाजा नहीं होता कि वह वस्तु भी अपनी एक ऊर्जा रखती है, अपनी एक एनर्जी रखती है। वो भी हमारे जीवन में इतना सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव डाल सकती है। हमें इस बात का अंदाजा नहीं होता, लेकिन हमारे वास्तुशास्त्र में इस बात को अच्छे से समझाया गया है कि कौन सी चीज घर में लाना अच्छा होता है और कौन सी चीज हमें घर में नहीं रखनी चाहिए। उसी बारे में आगे बात करेंगे कि आपके जीवन में जो मुसीबतें आ रही हैं, आपको जो संकट महसूस हो रहे हैं, आपके ऊपर जो लगातार षड्यंत्र रचे जा रहे हैं, कंगाली ने आपको जकड़ा हुआ है, आखिर इसके पीछे वो कौन सी चीज है जिसे आपको तुरंत अपने घर से बाहर करना है। समस्त जानकारी जानने के लिए आपको इस वीडियो को अंत तक देखना होगा। हर एक बात को एकदम अच्छी तरह से सुनना और समझना होगा, तभी दोस्तों आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो पाएगी। सर्वप्रथम इस वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय श्री राम अवश्य लिखिए। जो भी सनातनी हिंदू होगा वह कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखेगा। और दोस्तों, उस वस्तु के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखिएगा, क्योंकि आज आपकी किस्मत का सिक्का चलने वाला है। दोस्तों, कई बार क्या होता है, हम दुश्मन को बहुत हल्के में ले लेते हैं। हमें ऐसा लगता है कि यह तो मेरा क्या ही बिगाड़ पाएगा, क्योंकि जब पैसे दो पैसे जेब में आने लगते हैं तो इंसान अभिमान से भर जाता है।
किसी ने खूब कहा है कि इंसान को चाहे जितना हवा में उड़ ले, लेकिन उसे अपने पैरों को हमेशा जमीन पर रखना चाहिए। यानी इंसान को हमेशा जमीन से जुड़ा रहना चाहिए, क्योंकि वक्त बदलता है। अच्छे समय के बाद बुरा समय आना तय है, और बुरा समय चल रहा है तो अच्छा समय आना भी तय है। और अगर अभी आपका अच्छा समय चल रहा है तो अभिमान मत करिएगा, घमंड मत करिएगा। और बुरा समय अगर चल रहा है तो विश्वास रखिए, धैर्य रखिए, आगे अच्छा समय भी आने वाला है। तो दोस्तों, अगर हमारे दुश्मन हमसे नाराज है तो वह हमें गिराने के लिए हो सकता है तंत्र क्रियाओं का सहारा ले। हो सकता है वह आपके घर में कुछ जाते हैं। ये वे लोग होते हैं जो कभी हमें खुश नहीं देख सकते। ये वो लोग होते हैं जो चेहरे पर हमारी मुस्कान नहीं देख सकते। ये लोग पत्थर दिल होते हैं। ये किसी इंसान को बर्बाद करने के लिए, उसके घर परिवार को नष्ट करने के लिए किसी भी हद तक गिर सकते हैं। ऐसे लोग दोस्तों आपको उपहार स्वरूप कुछ ऐसी वस्तुएं दे देते हैं जो आपके लिए बहुत बुरी साबित होती है, बहुत ज्यादा बेकार साबित होती है, और इसे लेने के पश्चात आप कंगाली के दलदल में गिरते चले जाते हैं।
इसीलिए दोस्तों, आपको अपने उन्हें उपहार में अगर कैक्टस का पौधा प्राप्त हुआ है या कोई भी कांटेदार पौधा आपको प्राप्त हुआ है तो भूल कर भी इसे अपने घर में जगह मत दीजिएगा। कई बार कुछ कांटेदार पौधे बड़े सुंदर लगते हैं और हमारे घर की साज सज्जा बढ़ाने के लिए हम भी दोस्तों इसे ले लेते हैं। घर के किसी कोने में शोपीस के तौर पर इसे रख देते हैं। घर सुंदर बहुत लगता है, लेकिन यह जो नकारात्मक कांटेदार पौधे हैं, ये धीरे धीरे आपके मानसिक और कहीं ना कहीं आध्यात्मिक जीवन को खत्म करते हैं। दिमाग में चिड़चिड़ापन होता है और भगवान की भक्ति में इंसान का मन नहीं लगता। आध्यात्मिक और मानसिक दोनों तरह से यह इंसान को बर्बाद करते हैं। ध्यान रखिएगा, आपको ऐसी कोई चीज नहीं लेनी है जिस पर कांटे हों या कांटेदार कोई वस्तु हो। अब कई बार दोस्तों लोग आपको रुमाल का सेट भी दे देते हैं। आपको ऐसा लगता है रुमाल तो हमें बहुत काम आएगा, लेकिन हमें इस चीज के प्रति बहुत सावधान रहना चाहिए, क्योंकि रुमाल का इस्तेमाल बहुत ही ज्यादा अनिष्टकारी आपके लिए हो सकता है। खास तौर पर किसी का दिया हुआ रुमाल अगर होगा तो यह चीज आपको तुरंत अपने घर से बाहर करनी है दोस्तों, वरना जिंदगी में ऐसा बेड़ागर्क होगा कि आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा। अब ऐसी चीज के बारे में हम बताने जा रहे हैं जो आपकी मनपसंद है और आप उसे अपने दिल के बहुत करीब मानते हैं, लेकिन जब हम इसकी पोल खोलेंगे तो आपको भी एहसास होगा कि गुरुजी एकदम सच बात बता रहे हैं, क्योंकि हम आपकी जिंदगी सही पटरी पर लाना चाहते हैं। इसीलिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहे। कई बार दोस्तों, उपहार के रूप में कुछ लोग हमें घड़ी गिफ्ट करते हैं। घड़ी किसको नहीं पसंद, हम सभी को हाथों में घड़ी पहनना बहुत पसंद होता है। कई बार हमारे कुछ खास रिश्तेदार हमारे बर्थडे पर, जन्मदिवस के मौके पर हमें घड़ी जरूर गिफ्ट करते हैं, क्योंकि यह काफी कॉमन गिफ्ट आइटम है। ऐसे में दोस्तों, आपको सावधान रहना है और किसी की दी हुई घड़ी आपको बिल्कुल भी नहीं पहननी है, क्योंकि जिस इंसान का जैसा समय होता है उस घड़ी के माध्यम से हमें भी उसी तरह का समय सौंप दिया जाता है। यानी अगर उस इंसान का बुरा समय चल रहा है तो उसका बुरा समय उस घड़ी के साथ हमारी जिंदगी में आ जाता है। तो संभल कर रहिए। ऐसी कोई चीज आपके घर में है जो उपहार स्वरूप आ चुकी है तो तुरंत आप अपने घर के बाहर करें। अब इसी के साथ दोस्तों, कुछ चीजें आप खुद खरीद कर लाए होंगे जिसके बारे में आपको अंदाजा नहीं होगा। अब हम उसके बारे में आपको बताएंगे। उपहार की बात हम कर चुके हैं। अब बात होगी उन चीजों की जो आपके घर में कई सालों से पड़ी है, जैसे भगवान की खंडित मूर्तियां। कई बार दोस्तों, हमारे घर के मंदिर में कुछ मूर्तियां क्षतिग्रस्त हो जाती हैं। बेहद ज्यादा समय हो जाने के कारण उनका कोई भाग टूट जाता है, लेकिन हमें ध्यान नहीं रहता। ना तो हम उन्हें पानी में विसर्जित करते हैं और न ही उन्हें कहीं रख कर आते हैं।
हमें पैसा कमाने में बहुत मजा आता है तो हम भगवान की भक्ति तक करना भूल गए हैं। कई घरों में तो जाले हो रहे होते हैं, भगवान के मंदिर में धूल जम रही होती है। यही सब तो कारण है जिससे इंसान की कंगाली शुरू हो जाती है। तो अपने घर में भगवान की खंडित मूर्ति आपको नहीं रखनी है, कटे फटे कपड़े भूल कर भी नहीं रखने हैं। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपके घर में कोई फर्नीचर टूटा हुआ है, घर का कोई दरवाजा टूटा हुआ है, तो यह उसे सही समय पर सही करा लीजिए, वरना आप उपाय में अपना अच्छा समय ढूंढते रहेंगे, लेकिन बुरा समय इन सभी वास्तु दोषों के कारण बना रहेगा, क्योंकि वास्तु दोष जिस इंसान के ऊपर लग जाता है वह जीवन में फिर कुछ नहीं कर पाता है। यह अशुभ चीजें धीरे धीरे कर करके उसके घर को शमशान बना देती है और इंसान अपनी ही गलती के द्वारा अपने ही सपनों से दूर चला जाता है। यह बहुत कड़वी सच्चाई हम आपको बता रहे हैं, इतना आप ध्यान रखिएगा। गुरुजी ने आपके लिए तीन सावधानियां बताई हैं। सबसे पहली सावधानी आने वाले समय के लिए यही रहेगी कि अपनी गुप्त बात किसी को ना बताएं, किसी पर विश्वास मत करिए, वरना विश्वासघात होने की संभावनाएं हैं। देखिए दोस्तों, अक्सर होता कुछ यूं है कि आप दो मीठे बोल में लोगों के बहुत करीब चले जाते हैं। आपको जिंदगी में प्यार मिला है, लेकिन अक्सर आपने अकेलापन बहुत सहा है और जब आपसे कोई दो शब्द प्यार के बोलता है तो आप उस पर जान लुटा दें, ऐसे उसके कायल हो जाते हैं। लेकिन अभी समय सही नहीं है, शनि की दशा बनी हुई है, इससे छुटकारा मार्च के महीने में मिलेगा। तब तक संभल कर रहिए, आपको सावधान रहना है, गद्दार लोगों से बचकर रहना है, ऐसे दो मुंह वाले लोगों से जो बोलते क्या हैं और करते क्या हैं। अगर आपने इन्हें अपने गुप्त राज बता दिए, विश्वास करके दिल की बात बता दी, तो वह सार्वजनिक होने में देर नहीं लगेगी और आपकी मेहनत कोई और छीन कर ले जाएगा। इतना आप ध्यान रखिएगा। इसी के साथ जो दूसरी सावधानी गुरुजी ने बताई है वह है महिलाओं से थोड़ी दूरी बनाकर रखनी है। वैसे तो कोई समस्या नहीं है, लेकिन कोई महिला आपके ऊपर झूठा आरोप लगा सकती है और इसी झूठे आरोप में या तो आपको जेल हो सकती है या समाज में। वर्क जहां आप करते हैं, जो आपका कार्य क्षेत्र है, वहां पर छवि धूमिल हो सकती है। तो जो इज्जत सालों मेहनत करके बनाई है वो चुटकी भर में खत्म हो सकती है। इसलिए औरतों पर ज्यादा विश्वास नहीं करना है मार्च के महीने तक। साथ ही साथ दोस्तों, आपको अपने दिल की बात अपने दिल में ही रखनी है। कई बार पिघल जाते हैं, लोगों को बता देते हैं तो वहां बेड़ागर्क होने वाला है। और तीसरी जो सावधानी गुरुजी ने बताई है वह है करियर को लेकर के। देखिए, आलस्य बहुत हो चुका, अब समय है कुछ करके दिखाने का।
राहु काफी समय से आपको परेशान कर रहा था। राहु की दशा बनी हुई थी, लेकिन अब समय सुधरने वाला है, यह समझ लीजिए। एक अच्छे दौर की शुरुआत अब होने वाली है, लेकिन कहीं ना कहीं शनि का प्रकोप बना रहेगा। फिर भी राहु थोड़ा सा राहत देने वाला है, जिससे करियर में बुलंदी देखने को मिलेगी। अगर सरकारी नौकरी प्राप्त करने की इच्छा रखते हैं तो वहां आपका काम हो सकता है। साथ ही साथ मान लीजिए किसी पार्टनरशिप में व्यापार चल रहा था तो वह फायदा हो सकता है। आपके खुद के व्यापार में बड़ा आर्डर आपको मिल सकता है। बस इतना ध्यान रखिए, अपना नाम बना रहे। जैसा कि हमने आपको बताया था कि कोई महिला आपके ऊपर झूठा आरोप लगा सकती है तो वहां पर सारी साख चली जाएगी। ऐसी कोई गलती आपको नहीं करनी है। अब सबके मन में एक सवाल बहुत आ रहा है, गुरुजी नया साल हमारी राशि के लिए कैसा रहेगा? तो व्यापार को लेकर के खुशखबरी बन रही है, नौकरी को लेकर की खुशखबरी बन रही है, लेकिन जो पारिवारिक क्लेश है वह बढ़ता नजर आ रहा है, क्योंकि मंगल यहां पर प्रभावशील है और साल की शुरुआत में ही आतंक मचाने वाला है। देखिए, जब मंगल भारी होता है तो स्वाभाविक सी बात है, इंसान क्रोधी स्वभाव वाला हो जाता है। उसे बात बात पर क्रोध आता है और क्रोध का लेवल भी इतना ज्यादा होता है कि वह अपने हाथों अपनी घर गृहस्थी बिगाड़ कर रख लेता है। आपको यहां थोड़ा संभल कर रहना है, बच कर रहना है। अगर आज गुरुजी की बात मान ली तो कल घर में क्लेश नहीं होगा, पछतावे की नौबत नहीं आएगी। आपको अपने गुस्से पर, अपने क्रोध पर काबू रखना है। आपको बस इतना ध्यान रखना है दोस्तों की यह जो जिंदगी है यह परिवर्तनशील है। आज अगर हमारे ऊपर गुस्से की बहार छाई है तो कल मुस्कान की चांदनी भी आएगी, और अगर आज उस गुस्से को हमने पी लिया तो कल की मुस्कान हमारी जिंदगी में नया सवेरा लाएगी। गुस्सा आता तो अकेला है, लेकिन ले जाता हमारा सब कुछ है। इसलिए इंसान को हमेशा अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना चाहिए। बाकी आपकी जिंदगी में सब कुछ आपके नियम अनुसार होने वाला है। लेकिन दोस्तों, आप इतना ध्यान रखिए कि आपको भूल कर भी मांस मदिरा का सेवन नहीं करना है, क्योंकि इंसान के कर्म उसे नहीं छोड़ते। हजार गायों के झुंड में भी एक बछड़ा अपनी मां को पहचान ही लेता है। उसी प्रकार यह जो लाखों करोड़ों मनुष्यों की भीड़ है, है इसमें जो हमारे कर्म है वह भी हमें किसी न किसी तरह पहचान ही लेते हैं और हमारे पीछे पीछे चलते रहते हैं। हमारे अच्छे कर्म भविष्य में हमें अच्छे फल देते हैं, हमारे बुरे कर्म भविष्य में हमें बुरे फल देते हैं। आपको दोस्तों यह चाहिए कि आप हमेशा सही रास्ते पर चलें। आपके सामने कोई बेईमानी कर रहा है तो आपको उसे रोकना है और उस रास्ते पर खुद को आगे नहीं बढ़ने देना है, क्योंकि आज आपको ऐसा लगेगा कि वह वो इंसान बेईमानी का काम करके मुझसे इतना आगे निकल गया, इतने पैसे उसने कमा लिए।
लेकिन आने वाले समय में आप महसूस करेंगे कि उसका यह सारा पैसा हॉस्पिटल के कार्यों में, व्यर्थ के कार्यों में, खुद के बर्बादी में ही उलझ कर रह जाएगा और जो आपकी मेहनत की रोटी है वह हमेशा आपके साथ रहेगी। उस आधार पर आप समाज में सम्मान भी कमाएंगे और जिंदगी की हर रेस जीत जाएंगे। अब हम आपको दो ऐसे उपाय बताने जा रहे हैं जो आपके घर के पूरे वास्तु दोष का निवारण कर देंगे। आपके घर में कोई ऐसी चीज है जो नकारात्मकता फैला रही है, जो पकड़ में नहीं आ रही है, तो यह उपाय अगर आप सच्ची श्रद्धा के साथ, सच्चे मन के साथ करेंगे तो लाभ आपको जरूर होगा, काम आपका जरूर बनेगा। और यकीन मानिए दोस्तों, इन दोनों उपायों को करने से आपके जीवन में बहुत सुख शांति की स्थापना होगी। आगे हम उपाय बताने जा रहे हैं, कृपया करके वीडियो को अंत तक देखें। सबसे पहला उपाय है, धर्म ग्रंथों के अनुसार धन संबंधी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी की पूजा करें। पूजा के बाद 11 हल्दी की गांठें लें और उन्हें लाल कपड़े में बांधकर तिजोरी में रख दें। कहा जाता है कि इससे तिजोरी कभी खाली नहीं रहती। शास्त्रों के अनुसार श्रीयंत्र को मंदिर में या घर के ईशान कोण में रखना चाहिए और रोजाना इसकी पूजा करनी चाहिए। कहा जाता है कि इससे घर में मां लक्ष्मी का स्थायी वास होता है। आपको बता दें कि शुक्रवार का दिन देवी लक्ष्मी को समर्पित है, इसलिए इस दिन अशोक वृक्ष की थोड़ी सी जड़ लाकर अपने घर की तिजोरी में रखें। कहते हैं कि इससे घर में धन की कमी नहीं होती और धन का आगमन बना रहता है। अन्य क्षेत्रों में व्यवस्था के साथ साथ घर की व्यवस्था बनाए रखने में भी ध्यान देना जरूरी है। परिवार वाले आपसे नाराज हो सकते हैं, तो थोड़ा वक्त आध्यात्म में देने का व्यतीत करें। मित्रों, आध्यात्म में समय देने से आपका मन एकाग्र रहेगा और बता देते हैं कि बिजनेस में इस वक्त बड़ा निवेश न करें। अगर कर भी रहे हैं तो बहुत सोच समझ कर करें। कानूनी कार्रवाई की आशंका है। विरोधियों की गतिविधियों पर ध्यान रखते हुए मित्र आपको आगे बढ़ना है। विरोधियों की गतिविधियों पर ध्यान रखने से आप किसी मुसीबत से बच जाएंगे। सरकारी सेवारत लोग अत्यधिक कार्यभार से कुछ राहत पाएंगे। इस समय अंतराल की ध्यान रखिएगा कि कुछ लोग आपको हानि पहुंचाने की कोशिश करेंगे। मित्रों, कुछ लोग ऐसे आएंगे आपकी जिंदगी में जिनका मकसद आपको धोखा देना होगा और मित्रों आपका नुकसान करना होगा, तो ऐसे लोगों की पहचान आपको जल्द से जल्द करने की आवश्यकता है और उनसे दूर हटने की मित्रों आपको तुरंत आवश्यकता है। आपका व्यक्तित्व जो है वह इत्र की तरह महकेगा और सबको आपकी ओर आकर्षित करेगा। आप उन योजनाओं में निवेश करने से पहले दो बार सोचें जो आपके सामने अभी के समय में आई है, क्योंकि आपके सामने मित्रों दो तरह की योजनाएं बन रही हैं। एक वह योजना जो आपको लाभ देगी और दूसरी वह योजना जो आपका नुकसान कराएगी। मित्रों, सगे संबंधियों से मुलाकात उससे कई बेहतर रहेगी, जितनी आपको उम्मीद थी। आप सगे संबंधियों के साथ सैर सपाटे पर जाने का कार्यक्रम बना सकते हैं, जो आपको ऊर्जा और उत्साह को तरोताजा कर देगा। वक्त की नजाकत को समझते हुए आप सब लोगों से दूरी बनाकर एकांत में वक्त बिताना पसंद करेंगे और ऐसा करना आपके लिए हितकर भी रहेगा। अपने जीवन साथी के चलते आप महसूस करेंगे कि स्वर्ग धरती पर ही है। जीवन में सरलता तभी रहती है जब आपका व्यवहार सरल रहता है। आपको भी अपने व्यवहार में सरलता लाने की बहुत जरूरत है मित्रों, क्योंकि आपके व्यवहार से ही आप जान जाओगे। आप अगर कठोर रहोगे तो कोई व्यक्ति आपके समीप नहीं आएगा और जितना आप सरल रहेंगे, लोग उतना ही जुड़ने का प्रयास करेंगे। हनुमान मंदिर में बादाम चढ़ाएं व आधे बादाम वापस लाकर लॉकर में रखने से आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी। मित्रों, आपका प्रबल आत्मविश्वास आपके कामकाज को आसान कर देगा, क्योंकि मित्रों आपको आराम के लिए भी काफी वक्त मिलेगा। आप अपने आत्मविश्वास के बल पर हर उपलब्धि हासिल करने में सफल रहेंगे और आपने पिछले समय में आपका जो धन बचाया था वह धन आपके काम आ सकता है। लेकिन इसके साथ ही इसके जाने का आपको दुख भी होगा। आपकी परेशानी आपके लिए खासी बड़ी हो सकती है, लेकिन आसपास के लोग आपके दर्द को नहीं समझेंगे। शायद उन्हें लगता हो कि इससे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन फिर भी मित्रों, आपके अपने करीबी कुछ लोग रहेंगे जो आपके सुख दुख को समझेंगे।